स्पेशल की स्पेलिंग चेक करें आप।
कैबिनेट में भी हमने बड़े अहल लोग लिए हैं, यंग लोग लिए हैं।
इन्होंने डिग्रियां कहां से ली हैं? टोरंटो की स्पेलिंग चेक करें आप।
और फॉरेन क्वालिफाइड लोग लिए हैं, एजुकेटेड लोग लिए हैं माशाअल्लाह।
ना तो ये पढ़े लिखे हैं और ना ही ये पढ़ना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, Papa Ki Pari में एक बार फिर आपको खुशामदीद। मैं हूं Ali Mustafa और आप देख रहे हैं let Ali show you. आज का एपिसोड हम किस चीज पे फोकस करेंगे? खैर, काबीना अनाउंस हो गई है। Punjab सूबा है, Punjab में पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है ये। और Papa Ki Pari ने एक्स के ऊपर वीपीएन यूज करते हुए, ऑफ कोर्स क्योंकि अभी तक एक्स बैन है इस मुल्क के अंदर, ब्लॉक्ड है, यूज करते हुए वीपीएन उन्होंने पोस्ट किया कि ये मेरी कैबिनेट है। मुलाहिजा कीजिए, भरा हुआ है कैबिनेट उन लोगों से जो जिनके या तो यानी लग रहा है कि एग्जैक्ट फील्स आ रही हैं इसके ऊपर। इन्होंने डिग्रियां कहां से ली हैं? टोरंटो की स्पेलिंग चेक करें आप। As someone who was living in Toronto for many years, ये टोरंटो की स्पेलिंग नहीं है। स्पेशल की स्पेलिंग चेक करें आप। <laughs> ये कौन लोग हैं भाई? <laughs> कोई कॉपी एडिटर रख लेते, वर्ड वर्ड चेक कर लेते, स्पेलिंग चेक कर लेते, ऑप्शंस होते हैं वैसे। खैर, ये पूरी जो इनकी कैबिनेट है इसके अंदर <laughs> भरी हुई है ऐसी स्पेलिंग मिस्टेक्स, सिंपल स्पेलिंग्स इन लोगों से होती नहीं है। मगर खैर, ये मौजू नहीं है आज का। क्या मौजू है पहले मुलाहिजा कीजिए ये छोटी सी क्लिप Papa Ki Pari की।
कि एक महीने में मुझे पूरे Punjab की सफाई चाहिए, मुझे बिल्कुल कहीं पर, और वो मैं उसको अपनी ये चेकिंग के मेरे तरीके हैं, स्ट्रिक्ट मेरी इंस्ट्रक्शंस हैं, इनको आपने फॉलो करना है। कमिश्नर साहब यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं, मैं तीन दिन के बाद विजिट शुरू कर दूंगी अपने सरप्राइज विजिट।
तीन दिन में उंगली उठा के, वो याद है आपको मई नाइन के वाकियात के बाद एक वीडियो शाया हुई थी, एक बच्ची घबराई हुई, ये प्रोपेगेंडा वीडियो थी। मरियम औरंगजेब साहिबा जो बहुत करीब है Maryam Nawaz Sharif साहिबा के, उन्होंने ये वीडियो रिलीज की थी कि घर में आग लगाते हैं बच्चे, बोलो मुझे उंगली उठा के। तो अब हमें पता लग गया वो उसकी उंगली की इंस्पिरेशन जो आई थी वो कहां से आई थी। यानी डिक्टाट देना, किसी को हुक्म देना उंगली उठा के, तीन दिन में मैं छापे मारूंगी और अगर एक भी मुझे गली या सड़क के अंदर पॉट होल नजर आया या कुछ ऐसा हुआ तो शामत आ जाएगी। चलो कम से कम लाहौर का तो एहसास है, मगर लाहौर यानी Punjab लाहौर नहीं है और लाहौर Punjab नहीं है। 37 और डिस्ट्रिक्ट्स हैं Punjab के अंदर, सिर्फ लाहौर का बहुत एहसास है शायद शुरुआत में, क्योंकि हुक्म तो और फोकस तो यानी जब आपके पास मैंडेट नहीं होता, लाहौर के अंदर भी आप सीटें नहीं जीती, वो दी गई आपको, आपके यानी आपके डैडी पापा, कौन से पापा ने दी वो तो खैर बात की बात है, Papa Ki Pari को उनकी अपनी सीटें <laughs> तोहफे में दी गई और अब उन सीटों के बलबूते पे वो कह रही है मैं लाहौर के कोने कोने में चक्कर मारूंगी, अगर रोडें सही हुई नहीं हुई, पॉट होल हुआ तो फिर संभाल लेना, यानी शामत आ जाएगी तुम्हारी। वही वाली बच्ची जो उंगली उठा के कहती थी कि माँ ने कहा ये करो वो करो। यार कौन लोग हैं भाई ये, जहालत से भरपूर, कोई तरीका नहीं, कोई तहजीब नहीं, कोई तालीम नहीं, कोई समझ नहीं, लिख तो सकते नहीं हैं ये लोग, पढ़ तो सकते नहीं हैं ये लोग। हाँ जल्दी में कभी कभार टाइपोज हो जाते हैं, मगर जब आप एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना, बना रहे होते हैं ना, तो उसके अंदर टाइपोज होना और फिर उसको इस तरीके से पब्लिश करना, माय कैबिनेट, वाह क्या बात है। और अपेरेंटली आपकी जो ओथ टेकिंग सेरेमनी हुई आपकी काबीना की, इसके अंदर एलेजिडली गैंग रेपिस्ट ही मौजूद थे। वीडियोज आई, शाया हुई उन लोगों की जिनके ऊपर इल्जाम लगा हुआ है कि उन्होंने जिना किया है। तो ऐसे ऐसे लोग आपके साथ शिरकत कर रहे हैं आपकी काबीना के अंदर, पता नहीं कौन कौन भरा हुआ है, यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो, पता नहीं क्या क्या लिख रहे हैं आप। टोरंटो है भाई, टोरंटो <laughs> टोरंटो नहीं है, स्पेशल है, स्पेशल नहीं है। तो थोड़ा सा जरा लिहाज कर लें। और एक और बात, नखरे और ड्रामे खुदा के लिए बंद कर दो, जो असली मकसद है उसके ऊपर फोकस करो। अपने अब्बा की तस्वीरें लगाना और फिर उसके बाद शाया करना बंद कर दो खुदा के लिए। ये सेल्फ प्रोजेक्शन की ट्रिप नहीं है, यहाँ पे लोगों की, एक पूरे सूबे की 10 करोड़ अवाम की उम्मीदें इस प्रोजेक्ट के साथ वाबस्ता हैं। थोड़ा सा शर्म, थोड़ी सी अकल। और फिर एक और, यानी एक्स के ऊपर तो यानी बैन चल रहा है ट्विटर का, किसी ने किसी ने कहा कि या क्या आप थकती नहीं है, तो ऊपर से पता नहीं उनका जवाब आया नहीं थकती नहीं हूं। 50 साल की उम्र में जाके आपने अपनी पहली नौकरी आपको मिली है, सही है, वो भी आपको दी गई है, कोई आपकी क्वालिफिकेशन, कोई मेरिटोक्रेसी नहीं है आपकी खातून, समझ रही हैं आप। और पहली बार आपके इतने नखरे, यानी लग तो यही रहा है कि पहली बार ही आपको ऐसी कोई कोई काम करने को आपको मिला है। बातें और इधर की उधर, ये काट दूं वो काट दूं, टांगे खींच लूं, ये सब चीज़ें अपनी अपनी पूरी ज़िंदगी की हैं। अब आपके पास एक सूबे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो आपके ऊपर आके गिरी है। खैर गिरी तो नहीं, आप उसके ऊपर आके गिरी हैं, सूबे के ऊपर आपको गिराया गया है एक एटॉमिक बम बना के। अब आप कितनी तबाही करेंगी, कितनी सेल्फ प्रोजेक्शन होगी आपकी, क्या इसका अंजाम होगा, क्या इख्तिताम होगा, 3 दिन के अंदर देख लूंगी मैं। अच्छा Punjab या लाहौर का तो आप टूर कर रही हैं, सही है, लाहौर बहुत अहम शहर है, Punjab का सबसे बड़ा शहर है, कैपिटल है Punjab का, लेकिन Punjab के अंदर और शहर और ज़िले भी मौजूद हैं।
तो प्लीज़ प्लीज़ दरख्वास्त है, थोड़ी आजिज़ी लेके आएँ, उंगलियां उठाना बंद करें। नौ मई के वाक़यात जा चुके हैं, सही है, वो हो चुके हैं, वो ड्रामेबाजी जो आपने करनी थी वो कर ली, लेकिन अभी भी लोग आपके जेलों के अंदर बंद हैं, अभी भी आपने तशद्दुद जारी रखा हुआ है, अभी भी Punjab पुलिस को आप एक फैशिस्ट फोर्स के तौर पे इस्तेमाल कर रही हैं। आपकी ज़ीरो कॉम्पिटेंस है, ज़ीरो आपके ऊपर कोई एतमाद है लोगों का। पता नहीं जिनका एतमाद है उनके, वो तो आपके आपसे मुस्कुरा भी रहे थे, मुस्कुराहटें भी एक्सचेंज हो रही थी। ये वही है बेसिकली जो सिंध का हाल किया हुआ है। यहाँ पे भी तो भुट्टो मरे हुए फोर्टी फोर साल हो गए, मेरी उम्र है बयालीस साल। हाँ, कल ही जाके एक काजी फाइज ईसा कह लें, फ्रॉड ईसा कह लें, जो भी कहना आपने, उन्होंने भुट्टो की कत्ल के ऊपर के ट्रायल जो हुई थी उसकी वो <laughs> मिस ट्रायल थी, वो तो दे दिया, और जो खुद ही मिस ट्रायल पे मिस ट्रायल किए जा रहे हैं वो भी एक इकोसिस्टम का हिस्सा है ना। मगर आज का फोकस होना चाहिए Papa Ki Pari के ऊपर और इनकी जो ए डी एच डी है, attention deficit hyper disorder. Honestly speaking A D H D is a serious serious issue. शायद मुझे भी है ए डी एच डी। हमारा दिमाग बहुत तेज़ चलता है, मगर प्रोजेक्शन के ऊपर हम नहीं जाते, हम फिर भी अपना काम करने के ऊपर फोकस अपना रखने के ऊपर कोशिश करते हैं कि फोकस होगा तो काम हो सकता है, फोकस नहीं होगा तो सेल्फ प्रोजेक्शन हो सकती है, सेल्फ प्रमोशन हो सकती है। फोकस अगर उसी के ऊपर होगा तो कैमरामैन भी सिर्फ उसी के ऊपर फोकस करेंगे, अब्बा की तस्वीरें भी, पापा की तस्वीरें भी बोरियों पे लगेंगी। अब तो खैर अपेरेंटली पापा की तस्वीरें हर उसके ऊपर लग रही हैं जो भी सर्कुलर Punjab हुकूमत से शाया हो रहा है। ये हालात आ गए हैं कि जी पापा की प्रोजेक्शन होनी चाहिए, मैं वज़ीर आला हूँ, ये मेरे इमाम मेरे पापा हैं, उनको इमामत दे दी गई है। क्या उन्होंने अंजाम किया, क्या उनका अंजाम हुआ वो हमने देख लिया, इलेक्शन के दिन भी देख लिया, उसके बाद जो बैठे हुए थे अपने भाई पापा और चाचू जो साथ खड़े हुए थे पार्लियामेंट के अंदर, उनका भी उनकी भी शक्ल देख ली। उनका वक्त जा चुका है, आपका वक्त भी चला जाएगा बहुत जल्द ही। आपको शायद इस बात का अंदाज़ा ना हो Papa Ki Pari, लेकिन but you are a temporary shoo in in this position. The people that have placed you there, जिन लोगों ने आपको वहां पे रखा है, वही आपको मक्खन से ऐसे बाल नहीं निकालते। हाँ सही, आप बहुत ही अपना नहीं <laughs> बाल तो दूर की बात है, आप जड़ हैं बाल की, आपको भी इसी तरीके से निकाल लेंगे आराम से, उसी तरीके से जैसे आपको डाला था। तो आपने जितनी प्रोजेक्शन सेल्फ प्रोजेक्शन करनी है, प्लीज़ उसके ऊपर थोड़ा तहम्मुल करें, ऑर्डर्स देना बंद कर दें। सही है, कोई भी आपका कनीज़ नहीं है, हर कोई मरियम औरंगज़ेब नहीं है, हर कोई आपके डिक्टाट्स पे चलने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि आपके पास तो मैंडेट ही नहीं है। कौन है आप?
कौन है आप? जाएं अमेरिका, उनसे पूछे आप कौन हैं, वो आपकी तारीफ़ें भी कर देंगे। मोमेंटस ओकेजन, ये वो फेमिनिस्ट आइकॉन। हम जानते हैं कितनी बड़ी फेमिनिस्ट आइकॉन है आप, हम जानते हैं कि कितने कितना जहर भरा हुआ है आप में, और हम ये भी जानते हैं कि लाहौर Punjab नहीं है और Punjab लाहौर नहीं है। तो लाहौर से निकलें और आपको अपनी हकीकत और असलियत का पता लग जाएगा। फ़िलहाल इतना ही, अगली बार फिर आपके साथ एक और नए एपिसोड Papa Ki Pari let Ali show you पे लेके आएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दे दी दीजिए to like, subscribe and share this content, और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।